नमस्कार, मैं महक और आप देख रहे हैं haryanaekhabar। अंबाला शहर में आधी रात को लोगों के मोबाइल फोन पर मैसेज भेजे गए, जिससे लोगों ने कड़ी आपत्ति जताई। शहरी निकाय विभाग चंडीगढ़ द्वारा भेजे गए इन मैसेज को लेकर शुक्रवार को नगर निगम कार्यालय में हंगामा खड़ा हो गया। उन्होंने कहा कि अगर किसी को यह मैसेज पढ़कर कुछ हो जाता तो उसकी जिम्मेदारी निगम की होती। बता दें कि लोगों के मोबाइल पर भेजे गए ये मैसेज लाखों रुपए का प्रॉपर्टी टैक्स बकाया होने से संबंधित थे। हैरानी वाली बात यह है कि जिन लोगों ने मार्च 2022 तक का प्रॉपर्टी टैक्स का भुगतान किया हुआ है, उनके मोबाइल नंबर पर भी मैसेज भेजे गए हैं। मॉडल टाउन निवासी हेमराज ने बताया कि उसने मार्च 2022 तक का प्रॉपर्टी टैक्स का भुगतान किया हुआ है, लेकिन रात को 1.25 लाख रुपए के बकाया टैक्स का मैसेज आने पर उसके दिल की धड़कन बढ़ गई। उसे पहले से ही दिल की बीमारी है, ऐसे में अगर उसे कुछ हो गया तो निगम अधिकारी इसके जिम्मेदार होंगे। वहीं इस मामले को लेकर कमिश्नर नगर निगम अंबाला से बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि लोगों के मोबाइल पर यूएलबी चंडीगढ़ की ओर से मैसेज भेजे गए हैं। जिन लोगों का प्रॉपर्टी टैक्स के साथ डेवलपमेंट चार्ज व कूड़ा प्रबंधन का टैक्स बकाया है, उन्हें लोगों के पास एक मैसेज भेजे गए हैं। उन्होंने कहा कि अगर किसी के पास गलत मैसेज आया है तो 10 दिन में शिकायत के आधार पर खामी को दूर कर दिया जाएगा। इसमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आज के लिए इतना ही। बाकी की और खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।